Hello everyone, welcome to the DSGuruji. Rajasthan current affair का ये मास्टर वीडियो आप कह सकते हैं। ये जो पूरी सीरीज चलेगी इसमें rajasthan current affairs के सारे क्वेश्चन करवाए जाएंगे जो कि आपके 2019 के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। सभी प्रकार के प्रश्न इसके अंदर होंगे, भले वो खेल से संबंधित हो, भले वो नई योजना जो पुराने में संचालित थी लेकिन बाद में भी वही कैरी हुई, बाद में उनमें क्या-क्या अमेंडमेंट हुआ उससे संबंधित हो, नए एक्ट हो जो पारित किए गए हैं, नए परिवर्तन हो जैसा कि पंचायती राज में भी कुछ एक परिवर्तन हुए हैं इलेक्शन के रिगार्डिंग, और नई चीजें जो इंट्रोड्यूस की गई है नई गवर्नमेंट द्वारा, वो सारी चीजें यहाँ पर लेंगे। इसके साथ साथ ही क्या चीजें थी जो पुरानी है और परिवर्तित नहीं हुई है, जो प्रश्न पे इंपैक्ट करेगी उसको भी हम लेंगे। और एक बात और आपको बता दूं, व्यक्ति विशेष हो या बाकी खेल से संबंधित कोई चीज रही हो या कोई युद्ध अभ्यास किया गया हो या कोई लिटरेचर फेस्टिवल हुआ हो, उससे संबंधित भी जो प्रश्न बनते हैं वो भी इस सीरीज में लिए जाएंगे। वैसे तो हम चाहते थे टोटल 17 पेज हैं और सभी क्वेश्चंस को एक ही वीडियो में करवा दिया जाए, लेकिन फिर हमने देखा क्योंकि समझाने का बहुत ज़्यादा यहाँ पे स्कोप है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो लिखी हुई है उससे ज़्यादा बतानी है, इसीलिए इस पूरे जो करंट का पूरा पार्ट है इसको हम सीरीज में लेकर आएंगे। और आज पहला पार्ट है, इसके बाद आगे और भी पार्ट आपको मिलेंगे। सबसे पहले बताते हैं कि rajasthan current affairs की अगर मैं बात करूं तो 2018 में लगभग लगभग हर एक एग्जाम में जिसमें लिखा भी था और नहीं भी लिखा था सिलेबस में, उसमें भी करंट के क्वेश्चन पूछे गए हैं। ज्यादातर क्वेश्चन ऐसे थे जो डायरेक्टली योजनाओं से डिपेंडेंट थे, जैसे कि भामाशाह योजना से प्रश्न बने हैं, एनआरएलएमपी से प्रश्न बने हैं, और जिसमें कुछ एक प्रश्न तो डायरेक्ट इस बात पे भी बने हैं कि इस योजना में पर्टिकुलर किस लाभार्थी को क्या-क्या मिल रहा है, भाई संबंधित किससे है योजना। कुछ एक प्रश्न ऐसे देखे गए हमने जिसकी उम्मीद नहीं थी लेकिन फिर भी देखे गए, जैसा कि पूछा गया था कि ये जो एनआरएलएमपी है या रूरल हेल्थ मिशन है ये कब प्रारंभ हुआ था, तो सन पे भी प्रश्न बने हैं और सन 2015-2013 का भी कुछ योजनाओं का रहा है और बाद में वो कैरी होती चली गई, 2018, 19, 14, 15 की बात आ गई। तो क्वेश्चन योजना का ही था, क्वेश्चन करंट का ही था, लेकिन स्टार्ट कब हुआ था ये पूछ लिया, तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी बने हैं। एक बात हमने ये भी देखी है 2018 के एग्जाम के अंदर ज्यादातर क्वेश्चन जो है करंट के वो नाम पे बने हैं, पूछा गया है नाम और काम को। जैसे मान लीजिए कि rajasthan ज्ञान संकल्प पोर्टल ये किस काम आता है, पूछा गया है पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर ये किस काम आता है, बालिका शिक्षा के लिए जो सॉफ्टवेयर है वो उसका नाम क्या है। ऐसे ऐसे प्रश्न काफी ज्यादा हमें देखने को मिले हैं। सॉफ्टवेयर और पोर्टल वाले क्वेश्चन जो है करंट के अंदर 2018 में बहुत ज्यादा बार पूछे गए हैं। तो वो सभी सारी चीजें आपको यहां पर इस वीडियो में हम करवाने वाले हैं। और खास करके पदाधिकारी 2019 में जो भी करंट आपका बनेगा, मैं आपको एक बात पहले बता दूं, कोई भी गवर्नमेंट हो या कोई भी अधिकारी हो, हमेशा क्वेश्चन वही बनता है जो उस गवर्नमेंट को सूट कर रहा हो। ध्यान रख लेना, कभी इस प्रकार के क्वेश्चन नहीं बनेंगे जो गवर्नमेंट को सूट नहीं करते हो, ठीक है, भले वो किसी प्रकार का रहा हो। और ये गलत है सही है, इसकी बाद में बात करेंगे अपन, लेकिन बनता ऐसा ही है। तो ध्यान रख लीजिएगा, जिस प्रकार भामाशाह योजना के क्वेश्चन सबसे ज्यादा बार पूछे गए थे 2018 में, क्योंकि गवर्नमेंट जो थी वो भामाशाह योजना को सपोर्ट करती थी। वर्तमान में भी ऐसी कई योजनाएं आएंगी गवर्नमेंट की तरफ से, बहुत सारी चीजें होंगी 2019 में, उस पर प्रश्न बनेंगे जो गवर्नमेंट प्रोजेक्ट करना चाहती है। तो ये एक सिनेरियो अक्सर देखा जाता है हर एक स्टेट के लिए, हर एक जगह के लिए। तो शुरुआत करते हैं। 2018 के अंत में हमारे यहाँ विधानसभा चुनाव हुए और उसके बाद सरकार परिवर्तन हुई और उससे कई सारे क्वेश्चन करंट के निकल कर आए। जैसा कि पंद्रहवीं विधानसभा का ये चुनाव था। अब पंद्रहवीं विधानसभा का चुनाव था, ये तो फिर आपको याद होगा और नहीं होगा तो रट लीजिए, ये भी प्रश्न बनेगा। कंफ्यूज कहां होंगे, कंफ्यूज मैं बता देता हूं। पंद्रहवीं चल रही है अपने पास विधानसभा, सोलहवीं चल रही है अपने पास लोकसभा। पंद्रहवीं विधानसभा का चुनाव अपन करवा चुके हैं, हो चुका है, ठीक है। अब सत्रहवीं का होगा। होगा क्या कि वर्तमान में 2019 में क्वेश्चन बनेगा तो ऐसे बनेगा, वर्तमान में कौन सी लोकसभा चल रही है और कौन सी विधानसभा चल रही है, कथन दे देगा वो, उसमें करवा सकता है। तो ध्यान रख लेना, लोकसभा जो चलेगी 2019 में इस चुनाव के बाद वो होगी सत्रहवीं, कंफ्यूज नहीं होना है। सोलहवीं चल रही है लोकसभा, सत्रहवीं चलेगी और अभी चौदहवीं खत्म होकर पंद्रहवीं अपनी स्टार्ट हो चुकी है। तो 2000 कब तक चलेगी ये? 2018 से शुरू हुई है, तो 19, 20, 21, 22 और 23 तक ये रहेगी और वो रहेगी 24 तक। तो ध्यान रख लेना, ये ध्यान रहेगा कि 24 तक अगर क्वेश्चन बनता है तो वहां पे 17वीं तो लोकसभा आएगी और 15वीं विधानसभा आएगी। आगे चलते हैं। 200 विधानसभा राजस्थान के अंदर है और 200 में से 199 पे वोटिंग हुई है, बाकी पे जो है एक विधानसभा पे बाद में हुई थी, उसमें कांग्रेस पार्टी विजय हो गई है। एक बात और बता देता हूं, पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था जब लास्ट टाइम चुनाव हुआ था। अलवर की एक सीट है जहां से बीएसपी प्रत्याशी जो होते हैं उनकी डेथ हो गई थी, इस वजह से ये सारी चीजें आपने अखबार में पढ़ ली होगी, इतना कुछ डिटेल नहीं पूछेंगे। एक बात और बता देते हैं, टोटल 200 विधानसभा सीटें राजस्थान के अंदर है और ये विधानसभा सीटें डिस्ट्रिक्ट वार डिवाइड होती है। अब आप कहेंगे सर डिस्ट्रिक्ट वार डिवाइड होती है तो राजस्थान के अंदर टोटल आप देख सकते हैं 33 जिले हैं और इंडिया के अंदर जो स्टेट है वो 29 है।
तो ऐसा करते हैं, 33 जिले हैं, एक जिले को 4 दे देते हैं या 5 दे देते हैं, तो मल्टीप्लाई करके आंसर निकाल लेते हैं, बिल्कुल ईजी है। ऐसा नहीं होता, पॉपुलेशन के हिसाब से डिवाइड होता है। केवल जयपुर के अंदर अपने पास 19 विधानसभा क्षेत्र है और प्रतापगढ़ के अंदर मात्र 2 विधानसभा क्षेत्र है, दोनों ही जिले हैं। जैसलमेर के अंदर भी इतना ही है, 2 ही। इसी प्रकार से उदयपुर के अंदर 9 है और अलग अलग जगह पाली के अंदर कुछ अलग है, बूंदी के अंदर 3 है। इस प्रकार से अलग अलग डिस्ट्रिक्टों में वहां की जितनी जनसंख्या वहां निवास करती है। अब देखा जाए तो क्षेत्रफल की दृष्टि से जैसलमेर बहुत बड़ा है, लेकिन वहां विधानसभा क्षेत्र 2 ही है और जयपुर जो है वहां 19 है। इसी प्रकार से जोधपुर में 10। यह आंकड़ा अलग अलग है हर जगह। तो आपको इस प्रकार से ये ध्यान रखना है कि विधानसभा क्षेत्र कभी भी जिले वार तो डिवाइड होते हैं, लेकिन पॉपुलेशन से होते हैं, एरिया का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, ठीक है। अब यहां पे एक प्रश्न ये भी बनेगा कि सामान्य की कितनी सीटें हैं। सामान्य की टोटल 141 सीटें हमारे पास थी और ये आरक्षित रहता है, इनमें आरक्षण होता है पर्टिकुलर इस इस एरिया में कि यहां यहां इस सीट के लिए ये उम्मीदवार खड़ा होगा। 34 सीटें अपने पास अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति की है और 25 सीटें अनुसूचित जनजाति की, यानी कि एसटी की है और एससी की है। तो ये तो है एससी और ये है एसटी, शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब। आगे चलते हैं। विधानसभा चुनाव में पहली बार मतदान इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से किया गया। और एक बात मैं आपको बता दूं, चुनाव में पहली बार मतदान ये जो है ईवीएम में एक नया बदल किया, फेरबदल किया गया था। बेसिकली ईवीएम से तो पहले भी हो चुका है चुनाव, लेकिन ईवीएम में एक बहुत बड़ी जो चीज आई थी वो थी, पहले दो डिवाइस होते थे, एक होता था सीयू, एक होता था बीयू। अब इसके अंदर एक आ गया है वीवीपैट, ठीक है। अब बेसिकली क्या है कि सीयू जो होता है वो कंट्रोल यूनिट होती थी, बीयू जो होता है, इलेक्शन का पूरा प्रोसेस बता रहा हूं जो आपको पोलिंग बूथ पे देखने को मिला होगा। बीयू जो होता था उसमें बटन होते थे बहुत सारे, उसमें आपने बटन दबाया, ये सारा डेटा इसमें आ गया और यहां से ये सीयू को ले जाया जाता था, काउंटिंग में से काउंटिंग हो जाती पूरी। लेकिन ये वीवीपैट जो आया है इसने 2018 में Rajasthan में एक प्रश्न बनाया है। प्रश्न बना था सूचना सहायक के एग्जाम में, उसमें पूछा गया था कि वोटर, मतलब इसका वीवीपैट का फुल फॉर्म क्या है, वोटर वेरीफाइबल, ये पेपर ऑडिट ट्रायल इसका फुल फॉर्म होता है। और बेसिकली आपने क्या वोट दिया है उसका सिंबल आपको ये प्रिंट करके दिखाता था। थर्मल प्रिंटर इसमें यूज होता है, थर्मल प्रिंटर होता है, इसी वजह से काफी ज्यादा सेंसिटिव डिवाइस हो जाती है और जहां धूप आती है वहां इसको नहीं रखा जाता। आपने देखा होगा जहां धूप होगी वहां इसको नहीं रखा होगा। ये हो गया। इलेक्शन के संबंध में कई सारे जब इलेक्शन होता है तो एप्लीकेशन भी आते हैं, बहुत सारे एप्लीकेशन जो होते हैं वो अधिकारियों के लिए होते हैं, बहुत सारे पुलिस के लिए होते हैं, बहुत सारे अलग चीजों के लिए होते हैं, कस्टम वगैरह के लिए। लेकिन सिटीजन्स के लिए इस बार एक एप्लीकेशन आया था 2018 के विधानसभा चुनाव में, वो एप्लीकेशन था सी विजिल। सी विजिल बेसिकली क्या एक ऐसा एप्लीकेशन था जिसको आप फोटो या वीडियो बना करके कोड ऑफ कंडक्ट जो होता है, मीडिया कोड ऑफ कंडक्ट या कोड ऑफ कंडक्ट का जो वायलेशन करता है उसको आइडेंटिफाई करके आप इंफॉर्मेशन दे सकते हो। और मात्र 100 मिनट के अंदर आपकी इंफॉर्मेशन जो है कलेक्ट करके उसको रिजोल्व किया जाएगा, आपको रिप्लाई मिलता था ऑनलाइन। तो ये था सी विजिल जो इंट्रोड्यूस कराया गया था और इस पर प्रश्न कंफर्म बनेगा। और एक बात और बता दी, एक एप्लीकेशन था और ये 2000 जो आपके 19 के लोकसभा इलेक्शन है उसमें भी यूज आएगा। देखिए परिणाम से संबंधित प्रश्न इस प्रकार से नहीं आएगा कि कौन सी पार्टी कहां से जीती है, ये आप भूल जाइए। प्रश्न बनेगा महिला कितनी जीती है, पर्टिकुलरली किस क्षेत्र से किस प्रकार से किस महिला ने किस प्रकार से नेतृत्व किया है, या कितने कितने नोटा वोट, इस प्रकार से भी प्रश्न बन सकता है। आरएस की मेंस की मैं अगर बात करूं तो बाकी तो आपसे लिखित में पूछा जा सकता है आरएस मेंस में, बाकी कोई खास इससे डिटेलिंग नहीं आएगी। फिर भी मैं बता देता हूं 100 सीटें अब कांग्रेस की हो चुके हैं और 73 सीटें जो है वो बीजेपी की है। निर्दलीय टोटल 13 है और अन्य जो है वो 6 है और बसपा के 6 है, सीपीएम के 2 है। इसके अलावा पूरी डिटेल आपके पास है, ये देख सकते हैं टोटल 200 सीटें इसमें हो गई है। और बाद में जो चुनाव हुआ था अभी उपचुनाव जिसे कहा गया था वो भी मिलाकर के है ये पूरा डेटा। चुनाव का प्रतिशत पे प्रश्न कंफर्म बनता है, एक बार कहने के छोटे मोटे एग्जाम बताएगा आएगा। ध्यान रख लेना 74% हुआ है, ये पिछली बार से कम है, पिछली बार 78 था, ठीक है। 74.69 जो कि एक रेस्पेक्टेबल डेटा है, कोई कम नहीं है। कुल मतदाता जो थे हमारे थे 4 करोड़, ध्यान रख लेना कुल 4 करोड़ होंगे। पुरुष के हैं जो 2.5 करोड़ के समथिंग होते हैं, महिलाओं के 2 करोड़ 27 के समथिंग होते हैं। तो 4 करोड़ कुल है, चार करोड़ पचहत्तर लाख चौवन हजार तीन सौ इकतीस। एग्जैक्ट डाटा कभी नहीं पूछा जाएगा। पुरुष मतदाता जो है वो 2 करोड़ सैंतालीस लाख यानी कि लगभग 2.5 करोड़ ये हो गए, और महिला मतदाता जो है 2 करोड़ सत्ताईस लाख, तो ये भी वही आंकड़ा आ जाता है। ट्रांसजेंडर मतदाता की स्थिति पूछी जा सकती है, तो आप इसको रटी ले, 228 थे 228, क्या है 228, ये पूछे जा सकते हैं ट्रांसजेंडर मतदाता। ये सर्विस मतदाता, फॉर your kind information मैं आपको बता दूं, सर्विस मतदाताओं के लिए एक नया एप्लीकेशन इस बार लॉन्च हुआ था इलेक्शन में, हालांकि यहां पे ये नहीं लिखा हुआ है, उसको नाम था सर्विस वोटर के लिए वो था। तो सर्विस वोटर सबसे पहली बात तो कहते किसे हैं, सर्विस वोटर उसको कहते हैं जो आर्मी में काम कर रहा हो या किसी और सर्विस में हो गवर्नमेंट की में, वो वहां नहीं आ सकता उसकी सर्विस की वजह से, इसीलिए उसको वोट उस सर्विस में ही देना होता है। इसके लिए आप एप्लीकेशन के माध्यम से या वहां पे भी अथॉरिटी होती है उसके माध्यम से आप वो वोट भेजता है और वो यहाँ काउंट हो जाता है। तो सर्विस मतदाता वो कहलाएगा और उनकी संख्या राजस्थान के अंदर है 1,16,570। आगे चलते हैं, मतदान का प्रयोग करने वाले मतदाता। मतदान का प्रयोग जो किया है टोटल तो 4 करोड़ थे, लेकिन मतदान का प्रयोग लगभग 3.5 करोड़ ने किया है। आगे चलें, पुरुष मतदाता का प्रतिशत जो है इस बार बहुत ये इंटरेस्टिंग रहा है, तिहत्तर पॉइंट अस्सी परसेंट, लगभग चौहत्तर परसेंट मान सकते हैं इसको, तिहत्तर पॉइंट अस्सी। ये पुरुष मतदाता थे, लेकिन महिलाएं हमसे आगे निकल गई है। महिलाओं ने चौहत्तर पॉइंट छियासठ परसेंट वोट दिया है। इसके लिए प्रश्न बनेगा, कंफर्म है, क्योंकि महिलाओं ने ज्यादा वोट दिया है। नोटा का प्रयोग करने वाले 5 लाख लोग थे जिन्होंने अपना मत का प्रयोग किया, लेकिन नोटा दबाया और अपनी राय प्रकट करी।
सर्वाधिक नोटा का प्रयोग जो हुआ है वो कुशलगढ़ बांसवाड़ा की सीट में हुआ है, पांच पॉइंट चार, पांच पॉइंट चौसठ परसेंट। ये बांसवाड़ा सीट जो है टीएसपी एरिया में आती है, कुशलगढ़ इसका नाम है। और सबसे कम नोटा सुमेरपुर पाली में हुआ है 39। और पाली की जितनी भी सीटें आती पाली जिले की वो सारी विपक्षी पार्टी के खाते में गई है। सर्वाधिक मतदाता प्रतिशत वाला जिला जो रहा है, सर्वाधिक जिसने मतदान किया है वो रहा है जैसलमेर। सबसे ज्यादा मतदान हुआ है, सीट थी ये पोखरण की, जहां पे एक फिल्म भी बनी है अभी परमाणु। न्यूनतम मतदान प्रतिशत वाला विधानसभा क्षेत्र मारवाड़ जंक्शन था, यह भी पाली का ही था। और न्यूनतम मतदान प्रतिशत वाला जिला जो था वो था पाली। ध्यान रखिएगा पैंसठ परसेंट ही मतदान हुआ था पाली में, पोखरण में अट्ठासी परसेंट हुआ था। ये पोखरण एक जिला नहीं है, ये एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है। और फॉर your kind information मैं बता दूं, जैसलमेर ये जिला है और जैसलमेर और पोखरण की स्थिति इस प्रकार से है कि ये संबंध टच होता है आपके जोधपुर से भी। आगे चलते हैं, महिला विधायक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेगा, बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करके पूछ भी रहे थे कि सर ये बता दीजिए। पूरा डिटेल है, 24 टोटल महिला विधायक है, 12-12 में डिवाइड कर लेते हैं अपन। 12 जो है कांग्रेस की है और 12 विपक्ष की पार्टियों की है। अब विपक्ष में मुख्य पार्टी बीजेपी है तो 10 इनकी, 2 अन्य है। मुख्यमंत्री जो है वो अशोक गहलोत है, सबको पता है। हालांकि बहुत ही बार प्रश्न भी बन जाता है मुख्यमंत्री का भी, बहुत छोटे लेवल के एग्जाम होते हैं बहुत ही उसमें। उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट है, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है। अब वैसे बात की जाए तो राजस्थान के अंदर उप मुख्यमंत्री की पोस्ट हमेशा नहीं रहती है, विशेष कारणों पर यह पोस्ट आई जाती है या लाई जाती है। और सचिवालय के अंदर भी ऐसा कोई कहीं भवन नहीं है जिसमें स्पेशली एक ऑफिस बना हो जो उप मुख्यमंत्री के नाम का हो, लेकिन अब अमेंडमेंट करवा के उद्योग भवन की कोई बिल्डिंग है उसमें ऐसा ऑफिस बना दिया गया सचिन पायलट साहब के लिए। सचिन पायलट पांचवें उप मुख्यमंत्री हैं। इससे पूर्व टीकाराम पालीवाल नाम बहुत महत्वपूर्ण है, सन भी याद कर लेना क्योंकि ये उसी पार्टी के हैं जिस पार्टी के वर्तमान में सरकार है, तो डेफिनेटली क्वेश्चन पुट हो सकता है। ध्यान रखिएगा, पूर्व में टीकाराम पालीवाल ये बावन से चौवन तक बने थे, हरिशंकर भाभड़ा ये तिरानवे से अट्ठानवे तक बने थे, पांच साल तक रहे ये। और बनवारी लाल बैरवा जी थे वो 2002 से 2003 तक बने थे, कमला बेनीवाल 2003 में ही बनी थी, 2003 में ये हट गई थी। और ये सारे जो है वो उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो चार तो ये सचिन पायलट पांचवें। एक बात और बता दूं, बनवारी लाल बैरवा जो थे और कमला बेनीवाल एवं सचिन पायलट वर्तमान में तीनों ही गहलोत सरकार में उप मुख्यमंत्री भी के पद पर रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा, तीन बार जो उप मुख्यमंत्री पद पर रहे वो गहलोत सरकार में ही रहे हैं, ठीक है। और इसी प्रकार से प्रश्न भी बनेगा क्योंकि सरकार भी वही है, मंत्री भी पहले भी रहे हैं और पार्टी भी वही है, तो चांस बनता है। जबकि टीकाराम पालीवाल, जयनारायण व्यास तथा हरिशंकर भाभड़ा भैरव सिंह शेखावत के समय में उप मुख्यमंत्री बने थे, भैरव सिंह शेखावत के समय में बने थे।
राज्य में इस बार चौहत्तर पॉइंट सिक्सटी नाइन परसेंट रिकॉर्ड मतदान हुआ, जो पिछली बार से कम रहा। पिछली बार का जो था ये 0.54% कम रहा है। पिछली बार मैंने एक आंकड़ा दिया था आपको 78%, अभी इसी वीडियो में बताया, वो मैंने इसलिए बताया था क्योंकि यही डेटा जो था दिया गया था मीडिया में। अब बाद में क्या हुआ रहा होगा, क्योंकि ऑफिशियल जो डेटा आता है इलेक्शन के बाद वो बाद में आता है। अगर आप अभी rajasthan की ऑफिशियल वेबसाइट खोल के देखें, उसका नाम है सीईओ rajasthan, गूगल पे लिखेंगे तो आ जाएगा। उसमें अभी कोई भी डेटा शो नहीं कर रखा है। क्यों नहीं कर रखा है? क्योंकि अभी बहुत सारी चीजें जो है ऑडिट होना बाकी है, उसके बाद सारा डेटा डिस्प्ले होता है और इसमें काफी ज्यादा टाइम लगता है, क्योंकि अपने इलेक्शन के बाद डायरेक्ट लोकसभा इलेक्शन आ जाते हैं। तो आपको फिलहाल ये याद कर रखना है 0.54% डिक्रीज हुआ है, ठीक है। इस बार मतदान पुरुष जो थे वो तिहत्तर पॉइंट अस्सी थे, महिला चौहत्तर पॉइंट छियासठ बता दिया आपको। राज्य के रामगढ़ सीट में प्रत्याशी की मृत्यु हो गई थी, इसलिए 28 जनवरी 2019 को मतदान में एक कांग्रेसी सीट साफिया खान ने जीती है। आगे चलते हैं, ये साफिया खान जो है नाम आपको याद रखना है क्योंकि प्रश्न बन जाएगा उपचुनाव में किसकी जीत हुई। मतगणना के मतगणना में कांग्रेस को 39.3% जबकि भाजपा को 38.8% मत प्राप्त हुए। और ये सारी चीजें मीडिया से आपको प्राप्त हो गई होगी, इसमें कोई खास प्रश्न बनने की संभावना मुझे लगती नहीं है। सबसे बड़ी जीत जो हुई थी भाजपा के कैलाश मेघवाल के शाहपुरा भीलवाड़ा जिस सीट से हुई थी, और बुजुर्ग विधायक जो थे ये सबसे इंपॉर्टेंट हो सकता है, सूर्यकांत व्यास है, ये भाजपा के हैं और सर्वाधिक 6 बार ये निर्वाचित हो चुके हैं। ममता भूपेश एकमात्र महिला मंत्री बनी है। ये प्रश्न कहीं ना कहीं तो पूछा ही जाएगा, महिला मंत्री कौन है मंत्रिमंडल में। मंत्रिमंडल की मैं बात करूंगा पूरा डिटेल में, अभी यहीं लेंगे इसी वीडियो में। गुलाब चंद कटारिया प्रोमोटिव स्पीकर बनाए गए थे। जब स्पीकर नियुक्त नहीं होता है तो उसके लिए प्रोमोटिव स्पीकर बनाते हैं, फिर उसके बाद स्पीकर नियुक्त कर दिया जाता है, वो है सीपी जोशी। rajasthan में वर्तमान मंत्रिमंडल ये बिल्कुल एग्जैक्ट नया डाटा है और बिल्कुल एकदम नया है, तो प्रश्न भी यहीं से बनेगा। अशोक गहलोत, अशोक गहलोत बेसिकली मुख्यमंत्री हैं और इनके पास मंत्रालय रहते हैं, वो देख लीजिए। वित्त मंत्री भी यही है, आबकारी मंत्री भी यही है, आयोजना मंत्री भी यही है, नीति आयोजना मंत्री भी यही है, और कार्मिक, सामान्य प्रशासन, आईबी, डीओआईटी और गृह एवं न्यायालय मंत्रालय विभाग भी यही है। मेरी बात सुनो, ये जो डीओआईटी होता है ये यहाँ पर आईटी मिनिस्ट्री जो होता है उससे रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। तो पूछा जाए कि आईटी मंत्री कौन है तो वो भी यही है। उसके साथ अगर बात की जाए तो सचिन पायलट जो कि उप मुख्यमंत्री है, उनके पास भी कम मंत्रालय नहीं है। पीडब्ल्यूडी उनके पास है, ग्रामीण विकास उनके पास है, पंचायती राज उनके पास है, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी सांख्यिकी विभाग भी उनके पास ही है। आगे हम चलें तो कैबिनेट मंत्री की बात कर ली जाती है। बीडी कल्ला जो है वो ऊर्जा और जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी, भूजल, कला, साहित्य, संस्कृति मंत्री है। यानी कि कहीं भी कोई संस्कृति का काम हुआ, भूजल का काम हुआ, कला का हुआ, साहित्य का हुआ, ऊर्जा का हुआ और स्वास्थ्य का हुआ, अब यहां पर मैं आपको बताऊं, जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी की बात हो रही है, स्वास्थ्य मंत्री मत बना देना इनको, ठीक है ना, यही कंफ्यूज हो जाओगे आप। ये होता है जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी, यानी कि जो स्वास्थ्य इंजीनियरिंग होती है उस टाइप की मेडिकल इंजीनियरिंग, उसके मंत्री हैं ये, ठीक है। आगे चलते हैं, शांतिलाल धारीवाल जो है, शांति कुमार धारीवाल स्वायत्त शासन मंत्री हैं, पहले भी यही थे, कांग्रेस के जो पिछला वाला कार्यकाल था, आज के पांच साल पहले वाला, तब भी ये यही थे। नगरीय विकास, आवासन, विधि एवं विधि कार्य, विधि परामर्शी कार्यालय के संसदीय मंत्री ये हैं, यानी कि किस प्रकार से जो है विधानसभा में कार्य होगा वो भी यही देखेंगे। और स्वायत्त शासन मंत्री तो हैं ही, नगरीय विकास एवं आवासन इनके पास ही है, तो बहुत सारी डिपार्टमेंट इनके पास है। अब आता है प्रसादी लाल मीणा, ये उद्योग और राजकीय उपक्रम जो होता है उसके मंत्री हैं। मास्टर भंवरलाल मेघवाल, ये सामाजिक न्याय अधिकारिता एवं आपदा प्रबंधन में सहायता करेंगे, वो वाले मंत्री, सामाजिक न्याय जो होता है उसके मंत्री ये हैं। लालचंद कटारिया कृषि और पशुपालन मत्स्य विभाग के मंत्री हैं। रघु शर्मा ये चिकित्सा मंत्री हैं, इनसे कई सारे सवाल पूछे जा रहे हैं, भाई स्वाइन फ्लू में इतने ज्यादा लोग मर गए, आप कर क्या रहे हैं, तो ये उटपटांग जवाब भी दे रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा ये स्वास्थ्य मंत्री है। स्वास्थ्य अभियांत्रिकी मंत्री पूछा जाएगा तो आपको कहाँ आ जाना है, बीडी कल्ला साहब के पास आ जाना है, क्योंकि कल्ला साहब के पास क्या है, स्वास्थ्य अभियांत्रिकी है, ठीक है। प्रमोद जैन भाया जो कि बारह से वर्चस्व अपना रखते हैं, ये खान और गोपालन मंत्री हैं। विश्वेंद्र सिंह पर्यटन और देवस्थान मंत्री हैं। श्री हरीश चौधरी जो हैं ये राजस्व उपनिवेश कृषि संचित क्षेत्रीय विकास के जल उपयोगिता मंत्री ये हैं। उसके साथ साथ रमेश चंद्र मीणा जो है खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्री, उपभोक्ता मामलों के मंत्री हैं। और उदयलाल आंजना, ये छोटी सादड़ी एक सीट पड़ती है निम्बा हेड़ा के पास, छोटी सादड़ी से ये बिलोंग करते हैं, सीट का नाम है निम्बा हेड़ा, वहां से ये चुनकर आते हैं। उदयलाल आंजना इनका नाम है और ये चित्तौड़ जिले में पड़ता है पूरा एरिया। सहकारिता इंदिरा गांधी नहर परियोजना है ये, इनके मंत्री हैं ये। तो ये प्रश्न बन सकता है, सहकारिता इंदिरा गांधी नहर परियोजना के मंत्री कौन है, क्योंकि इंदिरा गांधी नहर से काफी ज्यादा प्रश्न बनेंगे अब, क्योंकि बिकॉज द गवर्नमेंट इज, आपको पता चल गया होगा। प्रताप सिंह खाचरियावास जो कि सिविल लाइन से लड़े थे जयपुर की, परिवहन और सैनिक कल्याण मंत्री है। परिवहन मंत्री जो है वो पहले यूनिस खान थे, अब ये बने हैं। अब श्री साहेल मोहम्मद जो है वो अल्पसंख्यक वक्फ विभाग के मंत्री हैं। आगे चलते हैं। अब आपने यहाँ पे देखा कैबिनेट में तो अपने पास जो है एक भी लेडी नहीं है। नीचे चलते हैं। श्री गोविंद सिंह डोटासरा जो है वो है राज्य मंत्री तो है ही, उसके साथ साथ आपको बता दूं मैं आपके स्वतंत्र प्रभार वाले मंत्री हैं, शिक्षा मंत्री है और माध्यमिक शिक्षा, स्वतंत्र प्रभार, पर्यटन स्थान इनके पास है। अब एक बात यहाँ पे ये बनती है, हालांकि प्रश्न का जवाब पहले दे चुका, कैबिनेट मंत्री और राज्य मंत्री में क्या फर्क होता है? फर्क यही होता है, राज्य मंत्री जो होता है उसको कैबिनेट के जो जितने भी डिसीजंस होते हैं उसमें इन्वॉल्व करने की जरूरत नहीं होती। जैसे मान लीजिए कि राज्य में कोई ऐसी घटना घटित हो जाती है जिसमें अकेला जो मुख्यमंत्री होता है उसके आदेश पे काम नहीं होता है, बहुत से ऐसे फैसले होते हैं जिसके लिए कैबिनेट का आदेश लाना जरूरी होता है। तो कैबिनेट के कुछ विशिष्ट मंत्री होते हैं जिनको कैबिनेट में रखा जाता है और वो कैबिनेट में जो मंत्री होते हैं जब वो आदेश निकाल देते हैं तो फिर उस आदेश को विधानसभा में पारित करवाया जाता है, फिर आगे जाकर वो पारित हो जाता है तो कानून बन जाता है। तो कैबिनेट की मोहर लगना जरूरी है कानून बनाने के लिए, लेकिन अगर आप कैबिनेट में नहीं हैं तो आपसे पूछा नहीं जाएगा। आगे चलते हैं, श्रीमती ममता भूपेश एकमात्र महिला मंत्री जो है, ये महिला एवं बाल विकास स्वतंत्र प्रभार मंत्री है, अल्पसंख्यक वक्फ बोर्ड जन अभियोग निराकरण के लिए महिला एवं बाल विकास मंत्री ममता भूपेश है। आपको मैं एक बात बता दूं, ये याद कर लेना, रट लेना, पढ़ लेना, कैसे भी कर लेना, ममता भूपेश कंफर्म प्रश्न बनेगा। श्री अर्जुन सिंह बामनिया जनजातीय क्षेत्रीय विकास स्वतंत्र प्रभार उद्योग राजकीय उपक्रम मंत्री है। भंवर सिंह भाटी जो है उच्च स्वतंत्र शिक्षा प्रभार के मंत्री है, जिन्होंने कहा भी था कि इंजीनियरिंग कॉलेजों में इनमें जो है नए टीचर्स की भर्ती करवाई जाएगी, लेकिन अभी तक कहा ही है। श्री सुखराम बिश्नोई ये है वन एवं पर्यावरण मंत्री, क्योंकि बिश्नोई पीछे लगा हुआ है तो इनको तो वन पर्यावरण मंत्री बनना भी चाहिए, क्योंकि बहुत ज्यादा बिश्नोई समुदाय जो है वन्य जीवों के लिए, पर्यावरण के लिए बहुत बलिदान उन्होंने किए हैं। अशोक चांदना बेसिकली ये मंत्री के तो बाद में मैं परिचय दूंगा, लेकिन ये खिलाड़ी हैं और ये पोलो के खिलाड़ी हैं। Rajasthan में हाड़ौती क्षेत्र से, हाड़ौती में एक सीट है हिंडोली, वहां से ये चुनकर आए, बूंदी जिले में ये पड़ता है। और ये खेल मंत्री हैं, युवा हैं। उद्यमिता प्रसाद इनके पास है, कौशल नियोजन के पास है, परिवहन और सैनिक कल्याण भी इनके पास ही है। आगे चलते हैं, श्री टीकाराम जूली। श्री टीकाराम जूली जो श्रम कारखाना बॉयल निरीक्षण स्वतंत्र प्रभार सहकारिता इंदिरा गांधी नहर परियोजना के मंत्री हैं। भजन लाल जाटव, भजन लाल जाटव जो है रक्षा गृह विभाग नागरिक सुरक्षा स्वतंत्र प्रभार मुद्रण कुल मिला के जो काम आपका पहले कटारिया जी करते थे बीजेपी में, वो काम ये करेंगे। श्री राजेंद्र सिंह यादव ये आयोजना जनशक्ति स्टेट मोटर गैराज स्वतंत्र प्रभार है इनके पास, सामाजिक न्यायालय एवं अधिकारिता आपदा प्रबंधन और सहायता इनके पास है। श्री सुभाष गर्ग जो है वो तकनीकी शिक्षा के मंत्री हैं, संस्कृत शिक्षा स्वतंत्र प्रभार चिकित्सा शिक्षा कुल मिला के जो ऊपर की शिक्षाएं होती है वो सारी चीजें ये देखेंगे। सूचना और जनसंपर्क भी यही देखेंगे। सूचना और जनसंपर्क से एक बात याद आती है, संपर्क पोर्टल Rajasthan, इसमें क्या होता है कमेंट करके बताइए, प्रश्न बना हुआ है। राज्य में सत्ता परिवर्तन के पश्चात महत्वपूर्ण नियुक्तियां की गई है, क्योंकि जैसे नई सरकार आती है तो अपने अपने चहीते अधिकारियों को लगाती है।
तो प्रमुख सचिव जो है मुख्यमंत्री के वो है कुलदीप राका, आईएएस है। हालांकि इसकी डिटेलिंग मैं आपको पहले भी दे चुका हूं सारी चीजें। प्रबंधक निदेशक रिको जो है वो गौरव गोयल है। अध्यक्ष राजस्व मंडल अजमेर के मुकेश शर्मा बना दिए गए हैं। अध्यक्ष राजस्व मंडल अजमेर के जो है सदस्य जो है वो बना दिए गए शिखर अग्रवाल और प्रवीण कुमार गुप्ता। अध्यक्ष राजस्थान सिविल सेवा अपील प्राधिकरण के गिरिराज सिंह हैं। ये सब आईएएस होते हैं, ठीक है ना, अधिकारी होते हैं और इनके प्रश्न बन जाते हैं। पुलिस महानिदेशक जो होते हैं वो कपिल गर्ग होंगे और महानिदेशक गृह रक्षा के ओपी गल्होत्रा होंगे, जिनके बारे में काफी ज्यादा अखबार में छपा भी है, पढ़ लिया होगा आपने, विवाद हो गया है। पुलिस कमिश्नर जयपुर आनंद श्रीवास्तव हैं और इनके बारे में प्रश्न बन सकता है। और प्रबंधक निदेशक जयपुर डिस्कॉम ए के गुप्ता होते हैं। प्रमुख सचिव ऊर्जा विभाग के जो है राजस्थान डिस्कॉम के चेयरमैन जो है नरेश गंगवार और सीएमडी राजस्थान जो होंगे विद्युत प्रसारण कंपनी के वो होंगे कुंजीलाल मीना और सलाहकार मुख्यमंत्री होंगे वो श्री डॉक्टर गोविंद गोविंद शर्मा होंगे और आर्थिक सलाहकार होंगे मुख्यमंत्री के वो होंगे अरविंद मायाराम। ये सारे पदाधिकारी हो गए। उसके बाद मैं बता देता हूं विधानसभा के अधिकारी जो हैं वो हैं डॉक्टर सीपी जोशी विधानसभा अध्यक्ष हैं, कांग्रेस से आते हैं। गुलाबचंद कटारिया नेता प्रतिपक्ष हैं, ये बीजेपी से आते हैं। महेश जोशी जो है मुख्य सचेतक सरकार हैं, ये कांग्रेस के आते हैं। महेंद्र चौधरी जो है उप मुख्य सचेतक सरकार है। ये महेश जोशी जी और महेंद्र चौधरी जी को इनको याद कर लेना, ये पूछे जा सकते हैं। आगे चलते हैं, एक परिवर्तन हुआ है Chhabra power plant. Basically thermal power plant कितने हैं, कैसे कैसे हैं आपको पता होगा। आपका सूरतगढ़ भी है, आपका कोटा भी है और और भी कई सारे हैं। तो मैं आपको बता देता हूं बारह के अंदर भी एक है, उसमें जो है छबड़ा बारह थर्मल पावर प्लांट था और राजस्थान का सबसे बड़ा थर्मल पावर प्लांट अब बन चुका है। तो आपको प्रश्न आए तो कंफ्यूज नहीं होना है। इससे पहले कौन सा था कमेंट में बताएं मुझे। ई जो मूविंग इंडेक्स बेसिकली होता क्या है, एक अथॉरिटी है ये ये इंडेक्स जारी करती है जिसमें बताया जाता है कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जो व्यापार करने के लिए कहाँ कहाँ आपको सहूलियत होगी। अलग अलग कंपनियां इनको देख करके व्यापार करती है, अलग अलग डेटा देती है, डूइंग बिजनेस का देती है, मूविंग इंडेक्स का देती है, अलग अलग सारे डेटा होते हैं। तो उसकी रैंक के अनुसार 1 नवंबर 2018 को केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने ease of doing moving index में 2018 जारी किया। इस रिपोर्ट के अनुसार जयपुर में पैदल यात्रियों के लिए फुटपाथ सबसे अच्छी हालत में है, यानी कि जयपुर का फुटपाथ जो है सबसे अच्छी हालत में है देश के अंदर। तो ये प्रश्न बन जाएगा, जयपुर, बॉम्बे, दिल्ली, कोलकाता कुछ भी नाम रख देंगे, आप सोचेंगे कि यार बॉम्बे दिल्ली में होगा, अपन तो जयपुर में तो कैसे होगा, तो आप क्वेश्चन गलत कर देंगे। जयपुर का फुटपाथ अगर आपने नहीं देखा हो तो देख के आए, कभी विद्याधर नगर की तरफ जाएं, पता चलेगा क्या फुटपाथ है। तो वैसे पूरे जयपुर में फुटपाथ बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छी कंडीशन में है।
प्रदेश के सरकारी महाविद्यालयों में लगेगा महात्मा गांधी का लोगो, ये नई बात हुई है। इस लोगो का प्रयोग कॉलेज शिक्षा में विभाग की वेबसाइटों पर ईमेल के जरिए Rajasthan, और आजकल एक और चल रहा है एक सौ पचास वन फिफ्टी ईयर वाला भी चल रहा है गांधी जी का लोगो, जिसमें गांधी जी उधर की तरफ देख रहे हैं, पीछे से उनका फोटो दिया हुआ है। विज्ञापन सामग्री, डिजिटल हस्ताक्षर, समस्त प्रचार समाचार पत्रों में ये लगाया जाएगा। ये क्यों लगाया जाएगा? मैंने जब बायोग्राफी बनाई थी अशोक गहलोत साहब की, उनमें लिखा था क्योंकि उनको महात्मा गांधी बहुत ज़्यादा, मार्टिन लूथर किंग और महात्मा गांधी के भगत हैं वो एक प्रकार से। वो जब आए थे चुनकर के, तो उन्होंने सचिवालय के अंदर गांधी जी की वो काली बहुत बड़ी मूर्ति दिखेगी ना आपको, उधर जाते हैं अंदर की तरफ, तो वो भी उन्होंने लगाई थी। और गांधी जी के बहुत बड़े थे वो फॉलोवर हैं, गांधी जी की डायरी भी भेंट करते हैं अपने मिलने वालों को, तो ये सब होना लाजमी था। आगे चलते हैं, अच्छी बात भी है, गांधी जी को याद करना कोई बुरी बात तो है नहीं। प्रदेश के सरकारी महाविद्यालय में तो गांधी जी का लोगो। सूर्य किरण, सूर्य किरण जो है इक्कीस अक्टूबर 2018 को भारतीय वायुसेना ने अपनी छियासी वर्षगांठ पर बीकानेर में सूर्य किरण एयर शो किया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सूर्य किरण एयर शो। एक बात मैं और बता दूं, अभी शक्ति परीक्षण हुआ है जस्ट अभी कल, पाकिस्तान को दांत खट्टे करने के लिए दिखाया गया है कुछ ऐसा। उस परीक्षण का नाम लिखिए, आपने मीडिया में देखा होगा, आज अखबार में छपा है, नाम बताइए, और नहीं पता है तो गूगल करिए, अखबार पढ़ के आइए, ऐसे कैसे चलेगा। राज्यों में बेटियों की जन्म दर में बढ़ोतरी हुई है, खुशी की बात है। पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष 18 जिलों में बेटियों का जन्म हुआ है। और आदिवासी क्षेत्र बांसवाड़ा में 1000 बेटों पर 1019 और चूरू जिले में 1009 बेटियों का जन्म हुआ। लिंगानुपात जो है बड़ा है, बेटियों की संख्या बड़ी है, बहुत बढ़िया बात है। मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन, ये पुरानी चल रही थी, ठीक है ना, अभी इसी इसी को लेंगे आज के वीडियो में, बस यही खत्म कर देंगे। पुरानी योजना चल रही थी। राज्य कृषि प्रबंधन संस्थान दुर्गापुरा जयपुर में मुख्यमंत्री वसुंधरा राज्य द्वारा 3 अक्टूबर 2018 से चतुर्थ चरण का प्रारंभ किया गया था और इनका चतुर्थ चरण चल रहा था, जिसके अंतर्गत 33 जिलों की दो सौ पचानवे ग्राम पंचायत समितियों में लगभग चालीस हजार गांवों का चयन किया गया था। ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। 295 पंचायत समितियां, चालीस हजार गांव, 3 अक्टूबर 2018 से चौथा चरण प्रारंभ हुआ था। डेट इंपॉर्टेंट है। नाम है मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन, इसका चौथा चरण चल रहा है। एमजेएसए से कहा जाता है। दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक है ग्रामीणों के लिए, एक है शहरी के लिए। एमजेएसए की बात की जाए तो 33 जिलों में सारी संचालित है, दो सौ पचानवे ग्राम पंचायतें हैं, चालीस हजार गांव हैं। एक एक डाटा रट जाना चाहिए। प्रश्न 2018 में इससे कई सारे बने थे, अभी बन सकते हैं दोबारा।
एमजेएसए ग्रामीण क्या होता है? पहला चरण जो हुआ था वो तीन हजार पांच सौ उनतीस गांवों में लगभग पिचानवे हजार ढांचे बनाए गए थे जिसमें संचय किया जाता है पानी का। इसका डिटेलिंग लेना हो तो इसका ब्रीफ वीडियो मैंने पहले दे रखा है, दो हज़ार अठारह में बना दिया था। दूसरा चरण जो हुआ था उसमें चार हजार दो सौ तेरह गांवों को में ढांचे बनाए गए थे एक लाख तीस हजार। आगे हम चले तो तीसरा चरण इनका था, उसमें चार हजार दो सौ उनचालीस गांवों में पंद्रह हजार दो सौ ढांचे बनाए गए थे, साठ लाख पौधे लगाए गए थे। कुल मिलाकर पानी के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं, rajasthan में पानी कमी है। पहला चरण जो है एमजेएसए शहरी का, इसमें छाछठ कस्बों में एक हजार तीन सौ नब्बे ढांचे बनाए गए थे और तीन लाख पौधे लगाए गए थे। दूसरे चरण में एक सौ बासठ कस्बों में, ये बासठ छाछठ ये कस्बे आ सकते हैं, लगभग एक हजार सात सौ छाछठ ढांचे बनाए गए और एक लाख छियासी लाख पौधे लगाए गए। मुख्यमंत्री अमृत आहार योजना, ये सारी योजनाएं हैं। उसके बाद बहुत सारे युद्धाभ्यास हुए हैं दो हज़ार अठारह और दो हज़ार उन्नीस के। जो दो हज़ार अठारह के भी इम्प्लीमेंटेशन हुए वो सारी चीज़ इसके अंदर है, दो हज़ार उन्नीस के भी है। जब ये सीरीज खत्म होगी, फिलहाल तो आप इसको देखिए, सब कुछ है इसमें, मूछ मूछ का अंतर, बहुत सारी चीज़ें नई नई आई है, वो सारी चीज़ें हैं। छब्बीसवां अंतर्राष्ट्रीय ऊंट खेल महोत्सव जो कि दो हज़ार उन्नीस बारह जनवरी को मनाया गया, सारी चीज़ें आपको बताई जाएगी। और पूरा सीरीज के जितने भी वीडियो बनते हैं आप ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। राजस्थान करंट का कोई भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएगा। तो ये करंट अफेयर का है सीरीज पूरा, तो आपके लिए बहुत ये लाभदायक रहेगा। फिलहाल के लिए धन्यवाद, बना रहे DSGuruji के साथ। अगर आपके पास कोई डेटा है, इसमें जो डेटा दिया हुआ है उसमें कोई करेक्शन आप करवाना चाहते हैं, क्योंकि ये करंट का डेटा है, इसमें बहुत सारी चीज़ें करेक्ट डिस्करेक्ट होती रहती है। और ये ऐसा ऐसा नहीं है, कभी आपको ऐसा भी नहीं सोचना चाहिए कि पर्टिकुलर हमारे साथ ही हो रहा है। दृष्टि बहुत बड़ा चैनल है, वो जो करंट शो लाते हैं उसमें भी ये लिखते हैं, राज्यसभा टीवी वाले भी ये लिखते हैं, अगर कोई करेक्शन हो, आपको कुछ पता हो तो आप भी करेक्ट कर दीजिएगा। हाथ जोड़ के निवेदन है, क्योंकि बच्चों का फायदा हो सके, नहीं तो कुछ आके ज्ञान दे के चले जाते हैं, सर ये तो गलत था, सर आपने कैसे, सर ये तो बिल्कुल आप मतलब बच्चों का भविष्य बर्बाद कर देंगे। ऐसा कुछ नहीं है भाई, <laughs> मजा नहीं आता है वीडियो बनाने में। फिलहाल के लिए धन्यवाद, बना रहे DSGuruji के साथ। डेटा बहुत अच्छा है, पीडीएफ आपको दे दिया जाएगा टेलीग्राम पे, लेकिन आप जुड़े रहे, बने रहे, समझते रहे, बहुत सारी चीजें समझाने की होती है, इसलिए ये वीडियो बनाया जाता है। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। और हाँ, जो वीरों ने कुर्बानी अपने लिए दी है, अगर आप चाहें तो उनके लिए कुछ डोनेट कर सकते हैं। मैंने कर दिया है, आप भी कर दीजिए। एक रुपया हो, दस रुपये हो, पचास रुपये हो, जितना आप कर सकें। मानता हूँ कि बेरोजगार हो, ज़्यादा पैसे तो अपने पास है नहीं, लेकिन फिर भी कीजिए, क्योंकि वो लोग जो अपने लिए जान दे दिए हैं, हम उनके लिए क्या कर सकते हैं। आज ये मौका आपके पास है। धन्यवाद। मैं शहीदों को नमन करता हूँ और श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ एक बार फिर से।